सब्सक्राइब करें और देखें हर मंडे एक खिला देने वाली हॉरर स्टोरी पहला इकन प्रेस करना ना भूलें हमें हसाते हैं अगर जिन्दिगी की सबसे डरावनी चीज बन जाएं तो क्या हो आज की कहानी ऐसी ही एक डरा देने वाली पॉपलर हॉरर फिल्म इट की सची कहानी पर अधारित है ये बात 1980 की है जब अमेरिका में चंद हफ्तों के बीच कई सारे छोटे बच्चे गायब हो रहे थे उनके पेरिंट्स बिल्कुल नहीं समझ पा रहे थे कि आखिर वो उने ढूने तो ढूने कैसे ये खबरें अभी फैल ही रही थी कि बॉस्टन में रहने वाले पीटर का साथ साल का छोटा भाई जेरी एक दिन अचानक से गायब हो गया कुछ ही देर पहले वो पीटर के रूम में उसका फेवरिट पहन छीनने की कोशिश कर रहा था और जगड़ा करके पीटर ने उसे बाहर भेज दिया बाहर बहुत जोरों की बारिश थी जेरी गुसे में अपना येलो रेंकोट पहन अपनी साइकल लेकर रोट की तरफ चल दिया तेज बारिश के चलते चलते रोट एकदम सुनसान थी जेरी को चलते चलते एक रेड बलून दिखा इनोसेंट सजेरी साइकल से उतर कर बलून लेने चला गया जैसे जैसे वो बलून की ओर गया वो बलून उससे थोड़ा पीछे के सकता चला गया आखिर में वो बलून एक सुरंग के पास जा पहुचा और उसके अंदर चला गया जेरी सैड होकर अपनी साइकल की तरफ लोटने लगा तभी पीछे से उसे एक आवाज आए जेरी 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 उसने देखा कि एक क्लाउन स्माइल करते हुए उससे बलून ओफर कर रहा है जेरी सुरंग के पास बैट कर उससे बात करने लगा अचानक से उस क्लाउन ने बड़ी सी स्माइल की पलग जपकते ही जेरी को सुरंग के अंदर खीच लिया जब काफी देर तक जेरी घर नहीं आया तब पीटर को जेरी की फिक्र होने लगी पीटर अपनी साइकिल लेकर उसे ढूंडने निकला बारिश अब भी बहुत तेज थी कुछ दूर पहुचकर उसे जेरी की साइकिल दिखी पीटर बहुत घबरा गया वो हर तरफ जेरी को खोजने लगा अचानक से उसकी नजर उस सुरंग पर पड़ी और वहां उसे जेरी के रेनकोट का एक छोटा सा तुकड़ा दिखा पीटर ने सुरंग के अंदर जाका लेकिन उसे वहां कुछ नहीं दिखा उसे यकीन था कि जेरी किसी ना किसी मुसीबत में है वो जल्दी से अपने दोस्तों के पास मदद मांगने गया पीटर जोरो से हॉली और सैम का नाम चिला रहा था वो दोनों घूर कर पीटर को देखने लगे पीटर की आँखों से आंसु आ गये उसने जेरी की पूरी बात उन दोनों को बताई तीनों ने डिसाइड किया कि वो अभी ही जेरी को ढूनने जाएंगे और वो शेहर की तरफ निकल गए पीटर ने उन दोनों को वो सुरंग दिखाई वहाँ कुछ और भी लोग खड़े थे एक लेड़ी अपने हस्बेंट के कंधे पर सर रख कर बहुत जोर जोर से रो रही थी उनकी बाते सुनने पर पता चला कि उनका बच्चा भी कहीं गायब हो गया रात तक बहुत सारे बच्चों के गायब होनी की न्यूज टीवी पर आने लगी अगली सुभा पीटर, हॉली और सैम किसी को बिना बताए जेरी को ढूड़ने निकल पड़े जंगल का एक रास्ता सीधा सुरंग के अंदर जाता था उतीनों उस रास्ते से सुरंग के अंदर खुज गए सुरंग में गहरा अंधेरा और एक अजीब सी स्मेल भी थी सैम आगे बढ़ा तो उसे कुछ क्रैक होने की आवाज आई उसने नीचे देखा तो वो जोर से चीक पड़ा नीचे हड्डियां थी और उन हड्डियों के पास लाल रंग का खुण सुरंग के पानी के साथ बहरा था उसी बहते पानी में उन्हें जेरी का एक जूता मिला जिसे देखकर पीटर को यकीन हो गया कि हो ना हो जेरी उसी सुरंग में कैद है वो तीनों हिम्मत करके और आगे बढ़े अचानक उन्हें एक क्लाउन की जोर से हसने की आवाज आई और उनके हाथ में जो टॉर्च थी वो बंद पड़ गए सैम ने अपने बैक से एक कैंडल निकाली और उसे जलाया जैसे ही उन्होंने कैंडल जलाई उस कैंडल की रोशनी में उन्हें एक बहुत ही डराबना क्लाउन दिखा जिसने फूक मारते ही उनकी कैंडल भुजा दी तीनों बहुत जोर से चीखे और उस सुरंग से बाहर निकल कर भागाए उन्हें समझ नहीं आया कि उनके साथ क्या हुआ और वो क्लाउन कौन था उन्हें बस इतना पता था कि उस सुरंग में कुछ तो गड़बड है उन्होंने डिसाइड किया कि कल पूरी तयारी के साथ वो फिर उस सुरंग की चानबीन करने आएंगे अगर आपको हमारी स्टोरी इट का पहला पार्ट अच्छा लगा तो हमारे चैनल खूनी मंडे को अभी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए और देखिए अगले हफते हिला देने वाला पार्ट टू और हमारा इंस्टाग्राम पेज और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें